मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि अगर आप अपने आधार कार्ड पे अपने देखना चाहते हैं कि कितने आपके सिम एक्टिवेट हैं और जो सिम आपको लगता है कि आपने खुद एक्टिवेट नहीं किया है उसको आप कैसे बंद कराएंगे इस चीज़ को। सबसे पहले दोस्तों आप गूगल पे आएंगे। गूगल पे आने के बाद आपको लिखना है दोस्तों T A F space C O P Y. जैसे दोस्तों आप ये लिखते हैं उसके बाद दोस्तों आपके सामने जो ओपन होगा उसको आपको खोलना है। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप दिखा रहा हूँ। तो ये पहला आपको जो साइट मिलेगा taf copy consumer portal, ये गवर्नमेंट ऑफ के तरफ से ये साइट है और इस पर आपको क्लिक करना है। दोस्तों इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ देखेंगे आ गया होगा telecom analytics for fraud management and consumer protection. तो नाम ही इसका दिया गया है कि अगर आपके नाम पर कोई फर्जी तरीके से किसी ने सिम लिया है या फिर कुछ ऐसा कुछ किया है तो आप उसको यहीं से बिना कहीं किसी को बोले कहीं जाए आप बंद करा सकते हैं। जो भी सिम आपको लगे, नंबर जो आपको लगे कि आपके नाम पे नहीं है, उसको बंद बड़े आसानी से करा सकते हैं। तो उसके लिए करना कुछ नहीं, सिंपल से आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डालना है। मोबाइल नंबर डालने के बाद आपको आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगा। उसके बाद पूरी लिस्ट यहाँ पे खुलकर सामने आ जाएगी। चलिए मैं आपको करके दिखाता हूँ। तो तो दोस्तों ये देख सकते हैं, जैसे आप मोबाइल नंबर डालेंगे, मोबाइल नंबर डालने के बाद आपको यहाँ पे ओटीपी आएगा आपके फ़ोन पे। उसके बाद यहाँ सारा आपका जो भी आपके नंबर्स एक्टिवेटेड हैं वो सारे नंबर्स आपको यहाँ दिखा रहा है। फॉर एन एग्जांपल मान लीजिए कोई एक नंबर आपका नहीं है, चाहते हैं आपकी अब रिक्वायर्ड नहीं है, आप ही का लेकिन अब रिक्वायर्ड नहीं है, फिर आप ये कहना चाह रहे हैं कि नहीं ये तो मैंने लिया ही नहीं है, कोई और ने मेरे नाम पर ले लिया है, तो यहाँ पे आपको उस पर टिक कर लेना है। टिक करने के बाद दिस is not my कर देना है या फिर not required पर क्लिक करके आपको रिपोर्ट करना है। तो उससे आपका जो वो सिम होगा सिम बंद कर दिया जाएगा और आपके आधार कार्ड पे एक सिम कम हो जाएगा। तो मेरे पे देखिए अभी चार सिम एक्टिवेटेड है, जिसमें से एक की जानकारी मुझे नहीं है, तो वो मैं बाद में पहले कंफर्म करूँगा, शायद किसी फैमिली मेम्बर या किसी फ्रेंड ने लिया होगा, तो उसके बाद फिर अगर लगा मुझे तो यहाँ से मैं उसको डीएक्टिवेट कर सकता हूँ। तो इस तरह आप भी दोस्तों अपने नंबर को सर्च कीजिए और बताइए कि इस वीडियो वीडियो आपको कैसा लगा, और आगे भी दोस्तों इस तरह के वीडियोस को देखने के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए। टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।